नमस्कार दोस्तों, JP Stenography यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। यह डिक्टेशन 80 शब्द प्रति मिनट का होगा, जो कि लीगल डिक्टेशन रहेगा। आठ मिनट तक बोला जाएगा, दस सेकंड बाद स्टार्ट किया जाएगा। दोस्तों, अगर आपने अब तक चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ ही बेल आइकन भी ऑन कर दें ताकि आपको डेली नए नए शब्दों के डिक्टेशन और नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलते रहें। रेडी स्टार्ट। मामले को परिस्थितियों के अनुसार इस न्यायालय को अधिनिर्णय की परीक्षा करने पर उसको अभिखंडित करने की वैवेकिक शक्ति का प्रयोग नहीं करना चाहिए। विराम। अभिनिर्धारित आवेदन मंजूर किया गया। विराम। राज्य के बहुत से क्रियाकलाप ऐसे क्रियाकलाप हैं जिनका व्यापार या कारोबार संबंध नहीं है या विनिर्माण अथवा आजीविका से कोई संबंध नहीं है, किंतु ऐसे बहुत से क्रियाकलाप हैं जिनमें ये तत्व विद्यमान होते हैं। विराम। राज्य की कलापों में ये तत्व विद्यमान होते हैं अथवा नहीं, यह एक संबंधित प्रश्न है। विराम। इसका उचित रूप से अभिवचन किया जाना चाहिए। विराम। प्रस्तुत मामले में रिट आवेदन में पर्याप्त सामग्री अथवा स्पष्ट प्रकथन भी नहीं मिले हैं जिनके आधार पर यह कहा जा सके कि परियोजनाओं के क्रियाकलाप उद्योग शब्दाभिव्यक्ति की परिभाषा के अंतर्गत नहीं पाते हैं। विराम। प्रौद्योगिक विवाद अधिनियम की धारा दस एक के अधीन निर्देश किए जाने पर स्पष्टतः यह बात सिद्ध करने का अधिक भार राज्य पर इस उपधारणा पर था कि राज्य और दोनों परियोजनाओं के कर्मकारों के बीच प्रौद्योगिक विवाद था और यह दलील अधिकरण के समक्ष भी नहीं दी गई थी। विराम। मुकदमा लड़ने वाले प्रत्यर्थियों अर्थात दोनों परियोजना के कर्मकारों की ओर से किए गए रिट आवेदन के चलने योग्य होने के बारे में प्रारंभिक आक्षेप किया गया है। विराम।
यह कहा गया है कि अधिनिर्णय 27 फरवरी 1975 को दिया गया था, किंतु रिट आवेदन 10 मार्च 1976 को फाइल किया गया था। विराम। इस प्रकार रिट आवेदन के फाइल करने में काफ़ी विलंब हुआ है। विराम। अतएव मामले की परिस्थितियों के अनुसार इस न्यायालय को अधिनिर्णय की परीक्षा करने और उसको अभिखंडित करने की वैवेकिक विधि का प्रयोग नहीं करना चाहिए। यह बात सही है कि विलंब उन तथ्यों में से एक तथ्य है जिस पर संविधान के अनुच्छेद 226 के अधीन वैवेकिक शक्ति का प्रयोग करते समय विचार किया जाना चाहिए, किंतु प्रत्येक मामले की परीक्षा मामले में अंतर्विलित सुसंगत तथ्यों के आधार पर की जानी चाहिए। विराम। अतएव संविधान के अनुच्छेद 226 के अधीन अधिनिर्णय को चुनौती देने के लिए मात्र विलंब ही पिटीशनर को कमजोर नहीं बना देता है। विराम। इस मामले में प्रस्तुत आवेदन को फाइल करने में हुए विलंब का कारण रिट आवेदन के पैरा 38 से उनपचास तक में स्पष्ट किया गया है। विराम। यह प्रतीत होता है कि अधिनिर्णय की प्रमाणित प्रतिलिपि विभाग अर्थात नदी घाटी परियोजना विभाग में प्राप्त हो जाने के पश्चात पिटिशनर के अनुसार मामले की विभिन्न स्तरों पर बहुत ही सावधानीपूर्वक परीक्षा की गई थी। विराम। प्रथमतः मामला मार्च 1975 में स्थायी काउंसिल को उसकी राय के लिए निर्देशित किया गया था। विराम। राय देने के प्रयोजन के लिए विभिन्न प्रकार की सूचनाएं अपेक्षित थी। हमारा यह निष्कर्ष है कि सेशन न्यायाधीश दंडादेश के विरुद्ध पुनरीक्षण में आवेदन ग्रहण कर सकता है और कतिपय मामलों में पुनरीक्षण में दंडादेश में वृद्धि कर सकता है। विराम। यह बात स्पष्ट है कि इस उपबंध को बनाने से किसी ऐसे प्राइवेट पक्षकार की ओर से दंडादेश की वृद्धि के मामले जो सेशन न्यायालय के अधीनस्थ मजिस्ट्रेट द्वारा पारित दंडादेशों के संबंध में सामान्यतः उच्च न्यायालय में जा सकते थे, अब सेशन न्यायालय में जाएंगे और इसके द्वारा उच्च न्यायालय में काम की वृद्धि में कमी करने का उद्देश्य भागतः कुछ सीमा तक पूरा हो सकेगा। विराम। तथापि हमें यह बात स्पष्ट कर देनी चाहिए कि दंडादेश के आदेश अथवा दोष मुक्ति के आदेश में पुनरीक्षण में हस्तक्षेप उच्चतम न्यायालय द्वारा अभिकथित सीमित विचारों के अधीन है और इस शक्ति का इस प्रकार से प्रयोग नहीं किया जा सकता क्योंकि सेशन न्यायाधीश अपील की सुनवाई कर रहे हों। विराम। इस प्रकार पुनरीक्षण में दंडादेश में वृद्धि के संबंध में वृद्धि केवल तभी की जा सकती है जब न्यायालय का यह समाधान हो गया हो कि विचारण न्यायालय द्वारा अधिरोपित दंडादेश असम्यक रूप से कम है अथवा दंडादेश का आदेश पारित करने में न्यायालय स्पष्टतः सुसंगत तथ्यों पर विचार करने में असफल रहा है। विराम। दोष मुक्ति के विरुद्ध पुनरीक्षण शक्तियों का प्रयोग करने के संबंध में उच्चतम न्यायालय ने यह कहा है कि उसका प्रयोग केवल ऐसे असाधारण मामलों में ही किया जा सकता है जहां लोक न्यायालय के हित में किसी स्पष्टतः अवैधता को ठीक करने के लिए अथवा घोर अन्याय को निर्धारित करने के लिए हस्तक्षेप अपेक्षित हो। विराम। पूर्ण विराम।